जन्म वाले लड़के बड़ा।
हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आपके खुद के यूट्यूब चैनल Latest News में। दोस्तों आज फिर से आप लोगों के लिए आपको बीच में एक नई जानकारी लाए हैं। दोस्तों बुरा ना मानिएगा क्योंकि ये न्यूज़ सबसे हटकर है। दोस्तों इसमें बताया गया है कि रोड पे चलते समय क्या जुर्माना आपको भरना पड़ सकता है यदि आप रोड के चलते समय जो नियम लागू किए गए नियम का अगर आप पालन नहीं कर रहे हैं तो। कैबिनेट ने दी जुर्माना बढ़ाने की मंजूरी, जल्द जारी होगा अधिसूचना। दोस्तों जो पहले जुर्माना था अब सरकार ने जुर्माना बढ़ा दिया है, अब रोज जारी भी कर देगा जल्द ही। दोस्तों यह प्रस्तावित है कि जुर्माना आंकड़े रुपए में होंगे। आप सबको पता होगा कि गाड़ी चलाते समय ईयरफोन का इस्तेमाल करने पर पहले आप लोग सौ रुपये जमा करते थे जो पहली बार पकड़े जाते और दूसरी बार पकड़े गए तो तीन सौ रुपये देते थे। लेकिन दोस्तों अब क्या है, अगर आप अब आप पकड़े गए पहले फर्स्ट टाइम में तो पाँच सौ रुपये और सेकंड टाइम में एक हज़ार रुपये। तो दोस्तों सरकार जुर्माना भी बढ़ा दे रही है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, वीडियो को पूरा जरूर देखिएगा। हम आपको पूरा डिटेल बताएंगे कि किस किस चीज़ का कितना जुर्माना लगेगा। इससे पहले दोस्तों आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि आपको अगले वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं इसमें गाड़ी चलाते समय ईयरफोन ईयरफोन का इस्तेमाल करते समय सौ रुपये और बाद में पहली बार जो पकड़े गए सौ रुपये, दूसरी बार पकड़े गए तो तीन सौ रुपये, पहले इतना था। लेकिन दोस्तों अब एक नई, अब पहली बार पकड़े जाएंगे तो पाँच सौ रुपये, दूसरी बार पकड़े जाएंगे तो एक हज़ार रुपये। और बिना हेलमेट के दो पहिया वाहन चला रहे हैं आप, फर्स्ट टाइम पकड़े गए पहली बार जो था सौ रुपये, सेकंड टाइम पकड़े गए तो तीन सौ रुपये। लेकिन अब ऐसा नहीं है दोस्तों, अब आपको पाँच सौ रुपये फर्स्ट टाइम पकड़े जाने पर और सेकंड टाइम पकड़े गए तो एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा। और इंडिकेटर का सही इस्तेमाल ना करना दोस्तों, ये भी सेम वही रूल से जो ईयरफोन और दो पहिए चल वाहन चलाने पर था, सौ रुपये और तीन सौ। और दोस्तों हाँ, अगर अब क्या है इसमें, अब पहली बार पकड़े गए तो तीन सौ रुपये और दूसरी बार पकड़े गए तो पाँच सौ रुपये। और दो पहिए पर तीन सवारी बिठाना दोस्तों, ये भी सबसे बड़ा जुर्माना है आप लोगों के लिए। पहले सौ रुपये था और सेकंड टाइम तीन सौ रुपये, लेकिन अब क्या है ये भी अब बढ़ा दिया गया है। पहली बार आप पकड़े गए तो तीन सौ रुपये और दूसरी बार पकड़े गए तो पाँच सौ रुपये आपको देना पड़ेगा। दोस्तों पब्लिक प्लेस पर गलत पार्किंग, कहीं भी आप गाड़ी अगर जगह किसी भी चौराहे पर कहीं भी खड़ी कर रहे हैं तो आपको उसके लिए भी जुर्माना देना पड़ेगा। दोस्तों पहले क्या था सौ रुपये फर्स्ट टाइम पकड़े जाने पर, सेकंड टाइम पकड़े जाने पर तीन सौ रुपये था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब क्या है, पहली बार आप पकड़े गए तो गलत जगह गाड़ी खड़ी करने के लिए आपको पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा और सेकंड टाइम फिर पकड़े गए दोबारा तो एक हज़ार रुपये जुर्माना भरना पड़ेगा आपको। दूसरा तो सीट बेल्ट का इस्तेमाल ना करना, जो फ्रेंड्स हमारे फोर व्हीलर चलाते हैं सीट बेल्ट का इस्तेमाल नहीं करते दोस्तों, उनके लिए जुर्माना। फर्स्ट टाइम पहले इतना था सौ रुपये फर्स्ट टाइम पकड़ी पहली बार पकड़े जाने पर और दूसरी बार तीन सौ रुपये, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब उनका भी रेट बढ़ गया है तो सरकार बढ़ा दी है। फर्स्ट टाइम पकड़े जाने पर पाँच सौ रुपये वसूलेगी और दूसरी बार पकड़े जाने पर एक हज़ार रुपये वसूलेगी। और बिना नंबर प्लेट नंबर प्लेट में छेड़छाड़ करवाने पर दोस्तों पहले सौ रुपये था फर्स्ट टाइम पकड़ जाने पर, सेकंड टाइम पकड़ जाने पर तीन सौ रुपये था, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब क्या है, आप पहली बार पकड़े गए तो तीन सौ रुपये और दूसरी बार पकड़े गए तो पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा आपको। दोस्तों नंबर प्लेट पर छेड़छाड़ ना करें और नंबर प्लेट आपकी गाड़ी अगर आप नहीं है तो कुछ समय बाद नंबर प्लेट चढ़वा लें और जो नंबर है आप वही नंबर लगवाएँ, ज़्यादा ऊट पटांग की चीज़ें ना लिखवाएँ।
दोस्तों दूसरे को डीएल देना, अपना ड्राइविंग लाइसेंस अगर किसी और को आप दे रहे हैं तो आपके लिए सबसे बड़ा जुर्माना यह है कि पहले सौ रुपये था और अब फर्स्ट टाइम पकड़े जाने पर तीन सौ रुपये दूसरी बार। और लेकिन अब क्या है, अब आप पहली बार अगर किसी को पकड़ा जा रहा है आपका लाइसेंस तो पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा और दूसरी बार पकड़ा गया तो एक हज़ार देना पड़ेगा। मांगने पर डीएल का दिखाना, दोस्तों किसी और को मांगने पर अपना डीएल मत दिखाइए। पहले सौ रुपये तीन सौ रुपये था, लेकिन अब उस पर भी पाँच सौ और एक हज़ार कर दिया गया। पहली बार आप पकड़े गए तो पाँच सौ रुपये देना पड़ेगा और दूसरी बार पकड़े गए तो आपको एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा। प्राधिकारी का आदेश न मानना, बाधा डालना। दोस्तों कोई अगर आपसे अधिकारी गाड़ी चेकिंग करते समय कुछ बात कर रहा है, आप बात को टाल रहे हैं, तो उसमें भी आपको सबसे बड़ी समस्या आ सकती है, क्योंकि पहले आपको बात न मानने पर जुर्माना चार सौ रुपये देना पड़ता था, लेकिन अब आपको एक हज़ार रुपये देना पड़ेगा। और गलत जानकारी देने देने पर दोस्तों आप गाड़ी आप अगर आपकी है तो आप अपनी बताइए, अगर दूसरों की है तो दूसरों की बताइए, अपनी ना बताएँ, क्योंकि आप फंस सकते हैं। पहले चार सौ रुपये था, उसकी भी जुर्माना बढ़ा दी सरकार, एक हज़ार रुपये कर दी है। बिना लाइसेंस वाले को गाड़ी देने पर, लो दोस्तों सबसे बड़ी इसमें बवाल हुआ है, जो बिना लाइसेंस वालों को गाड़ी देते हैं। जैसे आपने अपनी गाड़ी किसी और बच्चे को दी जिसका लाइसेंस नहीं बना हुआ है, पहले आठ सौ रुपये था, लेकिन अब क्या हुआ पच्चीस सौ रुपये से हो गया जुर्माना। अब सरकार आपसे पच्चीस सौ रुपये वसूलेगी अगर आप पकड़े गए तो। और नाबालिग को गाड़ी देने पर, जो बच्चे अभी नाबालिग है, बालिग नहीं हुए हैं, पहले चार सौ रुपये था, लेकिन अब उनका भी जुर्माना पच्चीस सौ रुपये कर दिया सरकार ने। अयोग्य होने पर भी पब्लिक व्हीकल चलाना, दोस्तों जो बच्चे या कोई भी व्यक्ति अगर गाड़ी चलाना नहीं जानते तो उन्हें सिटी में नहीं जाना चाहिए, कहीं भी पब्लिक प्लेस में गाड़ी मत चलाएं, किसी का एक्सीडेंट दुर्घटना कुछ भी हो सकता है। यदि आप इस केस में पकड़े गए तो आपको पहले अस्सी रुपये था, लेकिन अब उसकी चार्ज बहुत सबसे अधिक कर दी गई दोस्तों, इस समय आपको उसका चार्ज देना पड़ेगा पाँच हज़ार रुपये। तो कहाँ था, हाँ दोस्तों पाँच हज़ार रुपये। निर्धारित गति से तेज़ ड्राइविंग पर दोस्तों आप तेज़ गाड़ी ना चलाएं, कृपया धीरे चलें, क्योंकि धीरे चलाने पर दुर्घटना तो हो ही सकता है। पहले तीन सौ रुपये और पाँच सौ पच्चीस था सेकंड टाइम पर, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब आप पहली बार अगर तेज़ चलाने पर कोई गलती से पकड़े गए तो दो हज़ार और सेकंड टाइम पकड़े गए तो चार हज़ार रुपये देना पड़ेगा। और रश ड्राइविंग पर दोस्तों, रश ड्राइविंग मतलब गाड़ी को इधर उधर ना घुमाए और गाड़ी को सही लाइन से ले चलें, जो ढंग है गाड़ी चलाने का। पहले आठ सौ रुपये था और सेकंड टाइम चौदह सौ रुपये, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब सरकार आपसे सीधा पच्चीस सौ रुपये वसूलेगी, चाहे आप जितनी बार पकड़े जाएँ। और बिना अनुमति मोटर रेस करने पर दोस्तों, किसी के आगे पीछे आप कोई गाड़ी जा रही तो उसे ऐसा ना करें कि नहीं हम ही आगे निकल जाएं, रेसिंग ना लगाएं किसी से, को कभी भी कुछ भी हो सकता है। तो उसे उसके लिए पहले चार सौ रुपये था, लेकिन अब सरकार ने उसे पाँच सौ से एक हज़ार रुपये कर दिया। पहली बार पकड़ेगी तो पाँच सौ लेगी और दूसरी बार आपको पकड़ रही तो एक हज़ार रुपये वसूलेगी, तो सुनना है उसे। वाहन में सड़क सुरक्षा का मानक पूरा न होना दोस्तों, हाँ दोस्तों वाहन में सड़क सुरक्षा का मानक पूरा ना होना दोस्तों, पहले एक हज़ार रुपये था और सत्रह सौ पचास रुपये, अब क्या हुआ है, अब उसे पच्चीस सौ रुपये से लेकर पाँच हज़ार, आपको अगर आप फर्स्ट टाइम पकड़े गए तो पच्चीस सौ रुपये देना पड़ेगा, सेकंड टाइम पकड़े गए तो आपको पाँच हज़ार रुपये देना पड़ेगा। और वाहनों को बिना अनुमति मॉडिफिकेशन पर दोस्तों पहले चार सौ रुपये था, लेकिन अब उसे पाँच सौ रुपये सौ रुपये बढ़ा गया है। और बिना रजिस्ट्रेशन पब्लिक प्लेस पर वाहन संचालन, अगर बिना रजिस्ट्रेशन कराए आप पब्लिक प्लेस में वाहन चला रहे हैं, किसी की कोई गलती हो रही है आपसे, तो फर्स्ट टाइम चार हज़ार रुपये और सेकंड टाइम सात हज़ार रुपये, ऐसा पहले था, लेकिन दोस्तों अब ऐसा नहीं है। अब क्या है, फर्स्ट टाइम आपको पाँच हज़ार रुपये पेड करना पड़ेगा और सेकंड टाइम आपको दस हज़ार रुपये, सबसे ज़्यादा आपको बिल इसमें पे करना पड़ेगा अगर आप गाड़ी का नियम का पालन नहीं कर रहे हैं तो। और ओवरलोडिंग पर दोस्तों कोई भी फोर व्हीलर कोई भी गाड़ी अगर जा रही है, पहले ओवरलोडिंग पर दो हज़ार रुपये था, पहले, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब सरकार उसकी रेट बढ़ाकर पाँच हज़ार रुपये कर दी है। मालवाहक में ओवरलोडिंग पर एक हज़ार प्रति टन पर, पहले ऐसा था दोस्तों, एक हज़ार पर एक हज़ार प्रति टन पर ओवरलोडिंग पे एक हज़ार रुपये प्रति टन पर लेती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। अब उसे दो हज़ार प्रति टन पीछे दो हज़ार रुपये सरकार लेगी आपसे जुर्माना। और वाहनों की तो लाई न कराने पर दोस्तों वाहनों की तौलाई की जाती है। आप कहीं कहीं देखे होंगे कि कांटा बना रहता है, आप वहाँ पर भी जाएँ। पहले क्या था, जो न तौलाई नहीं करते थे, पकड़े गए तो चौबीस सौ रुपये देते थे, लेकिन अब ऐसा नहीं है, अब आपको पाँच हज़ार रुपये देना पड़ेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन जरूर प्रेस करिएगा। और हाँ दोस्तों, आपके एक लाइक और एक शेयर से हम आपको हमें मोटिवेट करते रहिएगा, क्योंकि हाँ जब तक आप मोटिवेट नहीं करेंगे तब तक वीडियो बनाने में मज़ा नहीं आएगा। तो ठीक है दोस्तों, आपसे मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।